नमस्कार, स्वागत है आपका Munu ka kitchen में। आज हम बनाएंगे भरवां परवल। भरवां परवल हम थोड़े मसालों में ही बनाएंगे, फिर भी इसका स्वाद बहुत ही अच्छा लगेगा। आप इसे एक बार खाएंगे तो बार-बार खाना चाहेंगे। हम इसे बहुत आसानी से बना सकते हैं, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए हमने मीडियम साइज़ के लगभग 300 ग्राम परवल लिए हैं। सबसे पहले परवल के दोनों तरफ से थोड़ा-थोड़ा काट लेंगे। अब चाकू की सहायता से परवल के ऊपरी छिलके को खुरच लेंगे। इसे हमें हल्के हाथों से ही खुरचना है। इस तरह से हम सभी परवलों को खुरच लेंगे। सभी परवल को खुरचने के बाद हम इसे पानी से धो लिए हैं। अब हम परवल को एक तरफ से बीच में से काट लेंगे, लेकिन हम यह ध्यान रखेंगे कि परवल को नीचे तक नहीं काटना है। काटने के बाद हम इसके पल्प को निकाल लेंगे। पल्प को निकालने के लिए चम्मच या कांटे का इस्तेमाल कर सकते हैं। हमने कांटे का इस्तेमाल किया है। इस तरह से सभी परवल के पल्प को हम निकाल लेंगे। ध्यान रखना है कि इस पल्प को हम फेंकेंगे नहीं, क्योंकि हम इसका इस्तेमाल मसालों के साथ करेंगे। भरवा में डालने के लिए हमने मीडियम साइज़ के चार प्याज, लहसुन के तीन से चार कली और लगभग एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया है। प्याज को फाइन चॉप करना है, अदरक और लहसुन का पेस्ट बना लेना है। मसालों में हम लेंगे हल्दी, धनिया जीरा पाउडर, बड़ी इलायची काली मिर्च पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, अमचूर, हींग और थोड़ा सा नमक। कढ़ाई गर्म हो चुका है। अब हम इसमें सरसों का तेल डाल देंगे, जो कि लगभग चार चम्मच है। तेल गर्म हो चुका है। अब इसमें हम दो चुटकी हींग डाल देंगे। अब कटे हुए प्याज को हम डाल देंगे। प्याज को थोड़ी देर तक भूनते रहना है।
अब इसमें अदरक और लहसुन के पेस्ट को डाल देते हैं। हम इसे हल्के ब्राउन होने तक भूनेंगे। अब इसमें हम परवल के पल्प को डाल देते हैं। इसे भी थोड़ी देर तक भूनेंगे। सभी चीज़ें अच्छे से भुन चुकी हैं। अब हम इसमें मसाला भी डालेंगे। इसमें हम आधा चम्मच हल्दी डालेंगे, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया जीरा का पाउडर और एक चम्मच काली मिर्च बड़ी इलायची का पाउडर, एक चम्मच अमचूर पाउडर और स्वाद अनुसार नमक। अब थोड़ा सा पानी डालकर इसमें हम सभी मसालों को अच्छी तरह से मिला देंगे। इसे लगातार चलाते रहेंगे। मसाले से बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। हमारा मसाला अब पूरी तरह से तैयार हो गया है। अब हम मसालों को परवल में भरेंगे। मसालों को हम चम्मच की सहायता से एक एक करके सभी परवल में भर देंगे। परवल को थोड़ा सा चौड़ा करके इसे आसानी से भरा जा सकता है। सभी परवल को हमने भर लिया है। अब इसको हम धीमी आंच पर पकने के लिए रखेंगे। कढ़ाई को हमने फ्लेम पर रखकर उसमें चार चम्मच सरसों का तेल डाल दिया है। तेल गर्म हो चुका है। अब इसमें एक एक करके सारे परवल को डालकर ढक देंगे। फ्लेम को हमें मीडियम लो पर ही रखना है। बीच बीच पे हम ढक्कन खोलकर परवल को पलटते रहेंगे।
परवल अब लगभग पक चुका है। इसे दो से तीन मिनट तक और पकाएंगे। अब भरवां परवल अच्छी तरह से पक चुका है। देखिए ये कितना अच्छा लग रहा है, बहुत ही करारा और स्वादिष्ट बना है। अब इसे सर्व करने के लिए निकाल लेते हैं। भरवां परवल बहुत ही स्वादिष्ट और करारा बना है। आप इसे खुद खाइए, मेहमानों को खिलाइए, सभी को बहुत पसंद आएगा। ये रेसिपी बहुत कम मसालों में बना है, लेकिन है बहुत ही स्वादिष्ट। आप इसे ज़रूर ट्राई करिए। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे अगले रेसिपी के साथ।